Shifts का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shifts का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो शिफ्ट का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Shifts, यानी कि एक से ज़्यादा शिफ्ट को हम Shifts कहते हैं। और शिफ्ट का अर्थ होता है परिवर्तन, पारी, पाली, साधन, उपाय, शरण, विस्थापन, स्थानांतरण, पाली के कर्मचारी, अंतिम साधन या तब्दीली। तो एक से ज़्यादा परिवर्तनों, पारियों, पालियों, साधनों या तब्दीलियों को हम Shifts कह सकते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में शिफ्ट का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं जिससे Shifts बनता है। और Shifts का अर्थ होता है कि शिफ्ट करता है या करती है या कर देता है या कर देती है। और शिफ्ट करने का अर्थ होता है बदलना, स्थानांतरित करना, डालना, चाल चलना, उपाय करना, का स्थान बदलना, खिसकाना, जल्दी से निकलना, डगमगाना, अवस्था बदलना, प्रबंध करना, स्थान बदलना, लगाना, चला जाना, हटाना या नया उद्यम करना। तो Shifts का अर्थ हुआ कि बदलता है या बदलती है, स्थानांतरित करता है या करती है, या इसी तरीके से नया उद्यम करता है या करती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह पैसा पाने के लिए कुछ संदिग्ध साधनों का उपयोग करता है तो आप कहेंगे he uses some dubious shifts to get money. He uses some dubious shifts to get money. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने वैकल्पिक रात और दिन की पाली में काम किया तो आप कहेंगे he worked alternate night and day shifts. He worked alternate night and day shifts.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।